हेलो गाइस, मैं हूं आपका दोस्त मनीष पाटिल और ये हमारा यूट्यूब चैनल Margdarshak Guruji। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Used to मॉडल्स के बारे में। गाइस इससे पहले भी हम लोग बहुत सारे मॉडल्स के बारे में चर्चा कर चुके हैं, जैसे can, could, will be able to, should, must, ought to, has to, have to, had to, will have to, और अब हम बात करने वाले हैं Used to। Used to sentence में कब इस्तेमाल करते हैं, आइए समझते हैं। दोस्तों उसकी तीन आइडेंटिफिकेशन है। पहली आइडेंटिफिकेशन, जब हिंदी वाले सेंटेंस में लास्ट में ताती थे आकर थाती थे आए तो Used to इस्तेमाल होता है। दूसरी आइडेंटिफिकेशन, जब हिंदी वाले सेंटेंस में आ ई ए या ई ये आकर करता करती करते आकर थाती थे, इस तरह के वर्ड्स किसी भी सेंटेंस में लास्ट में आएंगे तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे Used to का। तीसरी आइडेंटिफिकेशन है किया करता था, किसी भी काम को किया करता था। जब किया करता था, जैसे बाजार जाया करता था, खाना खाया करता था, ऐसा कोई भी सेंटेंस आएगा तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे Used to का। दोस्तों अगर पहली आइडेंटिफिकेशन के हिसाब से देखें, पहली आइडेंटिफिकेशन होती है ताती ते आकर थाती थे। सेंटेंस कैसे बनेंगे हिंदी में? मैं बाजार जाता था, वह खाना खाता था, मैं उससे बात करता था, मैं उसको पढ़ाता था, वह दरवाजा खोलता था, वह मुझे परेशान करता था, मैं मैसेज भेजता था, वह लोगों को डिस्टर्ब करता था, तुम पढ़ाई करते थे, मैं तुम्हें, अ, मैं तुम्हें समझाता था, तुम मेरी बात समझते थे, वह मुझे सलाह देता था, राम रावण को, राम रावण को, अ, चेतावनी देता था, रावण पाप करता था। तो अगर ताती ते आकर थाती ते से कैसे भी वर्ड्स आ जाएं किसी भी सेंटेंस में लास्ट में, तो हम लोग Used to का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा, दूसरी आइडेंटिफिकेशन आ ई ए या ई आकर करता करते करते आकर थाती थे। जैसे मैं बाजार जाया करता था, वह खाना खाया करता था, मैं आपसे बात किया करता था। चाहे आप बोले कि वह बाजार जाता था या वह बाजार जाया करता था, दोनों सेंटेंस एक ही है, लेकिन सेंटेंसेस कभी-कभी अलग भी हो जाते हैं, है ना। तुम यहां आया करते थे या तुम यहां आते थे, वह मुझसे बात किया करता था या वह मुझसे बात करता था, सेंटेंस एक ही है। दोस्तों अगर तीसरी आइडेंटिफिकेशन के हिसाब से बात करूं तो आता था किया करता था, मतलब किसी भी काम को किया करता था, जाया करता था, खाया करता था, पिया करता था, सोया करता था, देखा करता था, समझा करता था, समझाया करता था, भेजा, भेजा करता था, ऐसे कोई भी वर्ड्स आ सकते हैं। जैसे मैं बाजार जाया करता था, वह खाना खाया करता था, मतलब ये तीनों आइडेंटिफिकेशन एक ही है, लेकिन अलग-अलग एंगल से बोलना हो जाता है स्पीकर का। तो समझ में आ जाए आपको कि इसमें से कोई भी सेंटेंस आ जाए, आपको बनाना है सेंटेंस Used to में। दोस्तों ये Used to है, ये किसको एक्सप्रेस करता है, जरा समझने की कोशिश करना, किसको एक्सप्रेस करता है। हैबिट ऑफ पास्ट, जितने भी काम हम पास्ट में किया करते थे, मतलब हैबिट ऑफ पास्ट, है ना, भूतकाल की आदतें, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग Used to का इस्तेमाल करता। मतलब ऐसे काम जो हम पास्ट में किया करते थे, the works which we used to in the past but in present we don't do those works. ऐसे काम जो हम पास्ट में किया करते थे लेकिन प्रेजेंट में हम उन कामों को नहीं करते, for those works we use to, we use used to. हम ऐसे कामों के लिए Used to का इस्तेमाल करते हैं, मतलब भूतकाल की आदतों को दर्शाने के लिए। जैसे वह राम बाजार जाया करता था लेकिन अभी ज्यादा नहीं जाता है, वो काम काम के लिए जाता है, है ना। वह तंबाकू खाया करता था, मतलब वो पहले तंबाकू खाया करता था, अभी वो तंबाकू नहीं खाता है, मतलब प्रेजेंट में उसकी वो हैबिट खत्म हो चुकी है। जैसे राम के पापा शराब पिया करते थे, राम के पास पापा शराब पिया करते थे, इट मींस टू से कि राम के पापा अभी प्रेजेंट में शराब नहीं पीते, मतलब भूतकाल की आदतें।
वैसे ही कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो हम लोग पास्ट में भी करते थे और अभी भी करते हैं। जैसे हमें बोलना है वो झूठ बोला करता है, बोला करता है मतलब पहले भी बोलता था अभी भी बोलता है, लेकिन ये Used to सिर्फ पास्ट को बताता है। मतलब ऐसे काम जो व्यक्ति पास्ट में किया करता था लेकिन प्रेजेंट में नहीं करता। अलग तरह के स्ट्रक्चर्स भी हैं दोस्तों, मैं आगे पढ़ाने वाला हूं, जिसमें ऐसे काम जो व्यक्ति पास्ट में भी किया करता था और प्रेजेंट में भी उसकी वो आदत कंटिन्यू है, तो उसके लिए एक अलग तरह का स्ट्रक्चर का इस्तेमाल होता है। वो क्या होता है आगे वीडियोस में मैं आपको बताने वाला हूं। तो अभी इसको समझ लेते हैं। Used to मतलब हैबिट ऑफ पास्ट को दर्शाने वाले सेंटेंस, भूतकाल की आदतों को दर्शाने वाले सेंटेंस, मतलब ऐसे काम जो करता पास्ट में किया करता था लेकिन प्रेजेंट में उन कामों को नहीं करता। जैसे वो झूठ बोला करता था, मतलब वो अभी झूठ नहीं बोलता है। वह क्रिकेट खेला करता था, मतलब वह अभी क्रिकेट नहीं खेलता, नहीं खेलता है। जैसे वह तंबाकू खाया करता था, इसका मतलब वह अभी तंबाकू नहीं खाता है। तो दोस्तों ऐसे काम जो हम पास्ट में किया करते थे लेकिन प्रेजेंट में नहीं करते, उसके लिए Used to का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों Used to use कैसे होगा? सभी सब्जेक्ट के साथ Used to का इस्तेमाल करना होगा। कोई भी सब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल यहां मैटर नहीं करता, कोई भी हो, सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, Used to का इस्तेमाल करना है। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये यहां पर Used to के स्ट्रक्चर है पांच हमारे सामने है ना, affirmative, negative, interrogative, WH pattern और हू पैटर्न, ये पांच तरह के स्ट्रक्चर्स हैं। पहला स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, फिर उसके बाद Used to, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। यहां पर दोस्तों जो Used to है वो ऑक्सिलरी वर्ब्स के रूप में इस्तेमाल हुई है, ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में इस्तेमाल हुई, मतलब हेल्पिंग वर्ब के रूप में। मेन वर्ब का फॉर्म यहां पर यह है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये ऑक्सिलरी वर्ब, ये हेल्पिंग वर्ब है, क्योंकि इसी के बाद नॉट लग रहा है, इसलिए ये ऑक्सिलरी वर्ब्स है। तो आइए एक एक करके इनके पूरे स्ट्रक्चर्स हम देखने और समझने की कोशिश करते हैं। पहला स्ट्रक्चर देखते हैं, सब्जेक्ट Used to verb का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। ये है अफर्मेटिव सेंटेंस Used to का अफर्मेटिव। जैसे वह यहां आया करता था, सेंटेंस कैसे होते हैं अफर्मेटिव के? मैं बाजार जाया करता था, तुम खाना खाया करते थे, मैं उससे बात करता था, वह यहां आता था, वो मुझे समझाता था, वह मुझे एडवाइस करता था। जब अफर्मेटिव सेंटेंस होंगे बनाएंगे कैसे? देखिए स्ट्रक्चर यहां पर है। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा Used to, फिर उसके बाद आएगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और आएगा फिर ऑब्जेक्ट। तो आइए इसको हम वन बाय वन बनाने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे वह यहां आया करता था, वह यहां आया करता था मतलब ही, ही के साथ क्या लगाना है? Used to. आया करता था मतलब कम, यहां मतलब here, so he used to come here. Ram गाना गाया करता था, Ram is the subject, so Ram गाना गाया करता था, Ram used to sing a song, Ram used to sing a song. Next, वह लड़ाई किया करता था, वह, वह मतलब ही Used to, लड़ाई करना दोस्तों फाइट, है ना? ही Used to fight. आगे देखिएगा, राम मुझसे झगड़ा करता था। राम, तो राम हुआ हमारा subject, so Ram used to, अब झगड़ा करना, मैंने लड़ाई करना के लिए आपको बताया फाइट, पर झगड़ा करने के लिए इस्तेमाल होता है क्वारल। क्या इस्तेमाल होता है? Quarrel. So Ram used to quarrel, मुझसे झगड़ा किया करता था, तो आप यहां लगा लो to me. So Ram used to quarrel to me. वे मुझे बद्दुआ देते थे, वे हमारा सब्जेक्ट है they, so they used to, बद्दुआ देने के लिए वर्ब आती है curse, they used to curse, मुझे बद्दुआ दिया करते थे, तो हम लोग लगा लेंगे टू मी, है ना। So they used to curse to me. हम साथ में डांस करते थे, तो सबसे पहले सब्जेक्ट देखो, हम, हम मतलब होता है we, we used to dance करते थे, लगाया मैंने डांस, साथ में मतलब इंग्लिश में वर्ड है साथ में के लिए टुगेदर, है ना। So we used to dance together. मैं क्लास बंक किया करता था, मैं मतलब I, so I used to, bunk करना मतलब होता है क्लास से भाग जाना, क्लास में ना बैठना, है ना। I used to bunk class, है ना। आगे देखिए, पीएम भाषण दिया करते थे, पीएम मतलब prime minister, so PM used to speech, speech भी एक वर्ब है, या तो आप बोले डिलीवर अ स्पीच या आप बोले speech. So PM use to speech. ये दोस्तों हुए अफर्मेटिव, जिसमें हमको सब्जेक्ट फिर उसके बाद यूज टू वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट लगाना है। अगर इसी का नेगेटिव बनाना है तो आइए नेक्स्ट स्ट्रक्चर पर सब्जेक्ट, उसके बाद लगाना है यूज्ड, फिर उसके बाद नॉट और टू। देखिए ये जो यूज्ड टू है ना दोस्तों, यूज्ड टू, ये दो वर्ड से मिलकर बना है। जब इसका हम नेगेटिव बनाएंगे तो क्या करेंगे, पहले यूज्ड, फिर लगाएंगे नॉट, फिर लगाएंगे टू। तो इसका हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए नेगेटिव स्ट्रक्चर को भी हम लोग देख लेते हैं। इसमें होगा क्या, वह तंबाकू नहीं खाता था, हम लोग बनाएंगे ही यूज्ड नॉट टू। अब तंबाकू खाने के लिए वर्ब यूज होती है दोस्तों चीव, नॉट ईट, है ना, चीव टोबैको, टोबैको, क्योंकि तंबाकू को खाया नहीं जाता, सिर्फ चबाया जाता है और फेंक दिया जाता है, इसलिए तंबाकू खाने के लिए वर्ब यूज होती है चीव, ठीक है। आगे देखो, उसका दोस्त शराब पिया करता, उसका दोस्त मतलब मैंने बनाया हिज फ्रेंड। अब नहीं पिया करता था, नहीं पिया करता था, यूज्ड नॉट टू। शराब पीने के लिए वर्ब आती है booze, so his friend use not to booze, उसका दोस्त शराब नहीं पिया करता था। आगे देखिए, अंकित मेरी बे-, बेइज्जती नहीं करता था, सो अंकित, तो मैंने यहां लिया अंकित, यूज्ड नॉट टू, बेइज्जती करना insult, insult me, Ankit use not to insult me. आगे देखो, हम डांस नहीं करते थे, हम के लिए वी, है ना, यूज्ड नॉट टू डांस, हम डांस नहीं करते थे। आगे देखो, मेरे पापा टीवी नहीं देखते थे, सब्जेक्ट क्या है, मेरे पापा, so my father My father used not to watch TV, ठीक है। आगे देखिए, वह मेरा सपोर्ट नहीं करता था, वह मतलब कोई लड़का है, है ना, so he used not to support me, है। आगे देखिए, शिवाय फूल नहीं तोड़ता था, शिवाय सब्जेक्ट है, ठीक है, Shivay used not to pluck flowers, ठीक है दोस्तों, ये है नेगेटिव। नेगेटिव में हमने क्या किया, यूज्ड, उसके बाद लिया नॉट और फिर ये टू को पीछे जाना दिया। इस तरह हम लोगों ने नेगेटिव बनाया। चलिए आगे बढ़ते हैं, इंट्रोगेटिव देखते हैं। तो इंट्रोगेटिव में क्या होगा, हेल्पिंग वर्ब यूज्ड है इसलिए वो आगे आ जाएगा, so used plus subject to verb का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। क्या वह सिगरेट पीता था, तो सबसे पहले क्या वह, तो ही लगाया, फिर उसके आगे लगा दिया यूज्ड, पीछे लगा दिया to, so used he to. Cigarette पीना के लिए वर्ब आती है smoke and cigarette. Cigarette actual English word है, है ना, ये question mark. So used he to smoke cigarette. क्या मैं उसे सलाह देता था, क्या मैं, सो यूज्ड आई टू, सलाह देना एडवाइस, एडवाइस उसे हिम, लड़की है तो हर, ठीक है, used I to advise him और हर। क्या वे क्रिकेट खेलते थे, वे हमारा सब्जेक्ट है, so used they to cricket खेलना, play cricket, use they to play cricket, ठीक है। क्या राज वर्ब्स याद करता था, राज सब्जेक्ट हुआ, so used Raj to verb को याद करना, तो हम बोलेंगे मेमोराइज, लर्न भी बोल सकते हैं, memorise verbs. So used Raj to memorise verbs. क्या मोहन बुक्स पढ़ता था, मोहन, है ना, so used Mohan to read books, ठीक है। आगे देखिए, क्या हम एंजॉय करते थे, सब्जेक्ट है हमारा हम, वी, है ना, so used we to enjoy, question mark. क्या हम उससे गिफ्ट देते थे, सब्जेक्ट है हमारा हम, so used we to gift उसे, हिम, कोई लड़की है तो हर। ये हमारा हुआ दोस्तों इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव में क्या किया, सबसे पहले हम लोगों ने सभी में यूज्ड जोड़ा, फिर उसके बाद जो हमारे सब्जेक्ट है उसको निकाला, है ना, जो भी हमारा सब्जेक्ट है, और उसके बाद टू लगा के फिर हेल्प मेन वर्ब लगा दिया और उसका ऑब्जेक्ट लगा दिया। इसी तरह अगर दोस्तों हम लोगों को डब्ल्यू एच पैटर्न देखना है तो डब्ल्यू एच पैटर्न के लिए क्या होगा, यहां हमको डब्ल्यू एच वर्ड जोड़ना है और पूरा का पूरा इंट्रोगेटिव वैसा का वैसा लगा लेना है। जैसे हम जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाए तो हम सबसे पहले करने क्या वाले हैं दोस्तों, सॉरी डब्ल्यू एच पैटर्न बनाएंगे तो सबसे पहले बनाएंगे इंट्रोगेटिव और उसके बाद हम लोग एक डब्ल्यू एच वर्ड जोड़ेंगे। जैसे मेरा भाई शराब क्यों पीता था, तो क्या मेरा भाई शराब पीता था, पहले मैं बनाऊं यूज्ड माय ब्रदर टू शराब पीना, है ना, उसके लिए मैंने बोला बूज, So used my brother to booze, क्या मेरा भाई शराब पीता था? क्यों पीता था? तो क्यों के लिए मैंने लगाया why. So why used my brother to booze, मेरा भाई शराब क्यों पीता था? वह बाइक कैसे स्टार्ट करता था? तो क्या वह बाइक स्टार्ट करता था? So used he to start bike, used he to start bike. कैसे? तो कैसे के लिए वर्ड लगाऊंगा मैं how. So how used he to start bike. आगे देखिए, तुम्हारी बहन कॉलेज कब जाया करती थी? तो पहले बनाओ उसका इंट्रोगेटिव। क्या तुम्हारी बहन कॉलेज जाया करती थी? Used your sister to go to college, go to college. So used your sister to go to college. हमारा डब्ल्यू एच वर्ड है कब, मतलब when. So when used your sister to go to college. हम किसके साथ इंदौर जाते थे? पहले क्या हम इंदौर जाते थे? Used we to go to Indore, ठीक है। किसके साथ, इसके लिए वर्ड आता है इंग्लिश में दोस्तों with whom. With whom used we to go to Indore. Next देखिए, वह रोजाना क्या करता था? सब्जेक्ट हमारा ही, वह रोजाना क्या करता था। अब ये जो क्या है ना दोस्तों, ये डब्ल्यू एच वर्ड है, क्योंकि सेंटेंस के बीच में आया तो व्हाट लगने वाला है। तो मैंने पहले बनाया वह रोजाना क्या करता था, तो used he to do daily. क्या करता था? What, what लगा लिया। So what used he to do daily, वह रोजाना क्या करता था। दोस्तों ये है हमारे डब्ल्यू एच पैटर्न के सेंटेंस। जितनी आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे उतनी आसानी से ये बनते चले जाएंगे, इसलिए इसके लिए जरूरी है प्रैक्टिस, है ना। आगे देखते हैं दोस्तों हु पैटर्न। तो सबसे पहले हु पैटर्न में क्या करना है, हु लगाना है सब्जेक्ट की जगह, फिर उसके बाद यूज टू इस्तेमाल करना है, उसके बाद यूज टू इस्तेमाल करना है, फिर उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। देखते हैं कैसे बनाना है। कौन फेसबुक चलाता था, अब ये कौन है ना दोस्तों, इसकी जगह हम लोगों को रखना है हु यूज्ड टू। चलाता था, चलाने के लिए फेसबुक चलाने के लिए, कोई भी सोशल मीडिया साइट चलाने के लिए ऑपरेट, और ऑपरेट फेसबुक, है ना। Who used to operate Facebook. कौन मुझे मिस कॉल किया करता था, मिस कॉल, कौन मुझे मिस कॉल किया करता था, मैंने वर्ड रखा हु यूज्ड टू, है ना, मिस कॉल करना, मिस मुझे किया करता था, मुझे, है ना, तो मिस मी अ कॉल। कौन मुझे मिस कॉल किया करता था, तो मिस कॉल हम डायरेक्टली रखते हैं who used to miss me a call, ठीक है। कौन सेंटेंसेस ट्रांसलेट किया करता था, so who used to translate sentences, ठीक। कौन तुम्हें सलाह दिया करता था, सो हु यूज्ड टू सलाह देना, है ना, so who used to advise, Advise you. So who used to advise you. आगे कौन टीवी देखता था? So who used to watch TV, watch TV. ठीक है दोस्तों, गाइस ये जो यूज्ड टू है हम लोगों ने पांचों पैटर्न में तो उसको बना के देखा। इसके अलावा यूज्ड टू का एक और स्ट्रक्चर होता है जो मैं आप लोगों के साथ थोड़ा सा शेयरिंग करना चाहूंगा। पहला स्ट्रक्चर अभी तक हम लोगों ने पढ़ा, जो पहला स्ट्रक्चर था, ठीक है। अब ये दूसरा स्ट्रक्चर है यूज्ड टू का, जिसमें आप देखिएगा ये पास्ट सिंपल टेंस मैंने यहां पर लिखा हुआ है, ये पास्ट सिंपल टेंस की तरह काम करता है। अगर आप यहां देखेंगे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद यूज्ड टू, जो यूज्ड है वो यूज वर्ब की सेकंड फॉर्म है, यूज्ड टू वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अगर इसका नेगेटिव बनाना है तो did not लगाया, फिर ये यूज्ड टू जो है फर्स्ट फॉर्म में आया, यूज्ड टू वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट, फिर did subject used to verb का first form object, WH did subject used to verb का first form object and who used to verb का, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। आप देखेंगे यहां पर डिड लगाया हुआ है, देख रहे हैं, जब यहां डिड है ना तो ये है फर्स्ट फॉर्म में, ये फर्स्ट फॉर्म है, ये देखिए ये फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है। तो ये डिड लगे होने के कारण ये फर्स्ट फॉर्म है, यहां डिड नहीं है तो ये सेकंड फॉर्म है। तो गाइज ये यूज्ड टू का दूसरा स्ट्रक्चर होता है, इसमें भी हम सेंटेंस वैसे के वैसे बना सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जाम्पल, जैसे देखिएगा, जैसे मैं बाजार, अ, मैं, अ, उसे पीटा करता था, so I used to beat him, मैं उसे पीटा करता था। मुझे बनाना मैं उसे नहीं पीटा करता था, so I did not, a first form use, sorry, I did not use to beat him. क्या मैं उसे पीटा करता था? तो ये जो हेल्पिंग वर्ब लगी हुई ना डिड, इसको आगे लेके आना है। So did I use to beat him question mark. मैं उसे क्यों पीटा करता था? तो ये जो इंट्रोगेटिव बनाना है इसी के आगे हम लोग लगाए why did I use to beat him, ठीक है। और कौन उसे पीटा करता था? तो सेकंड फॉर्म फिर यूज हो जाएगी यूज टू की, सो हु यूज्ड टू, है ना, who used, used to beat him. दोस्तों जितना आप प्रैक्टिस करके देखते हो उतनी चीजें आसान हो जाती है। तो ये यूज्ड टू का सेकंड स्ट्रक्चर आप उसमें बना बना के देख सकते हैं। ओरली आप जितना बनाएंगे आपकी टंग ट्विस्ट उतनी ज्यादा क्लियर होगी, देन आप उतनी फ्लेक्सिबिलिटी इलास्टिसिटी के साथ बोलने लगेंगे। अगर आप अपने आप को फ्लुएंट स्पीकर बनाना चाहते हैं तो बोल बोलकर ज्यादा प्रैक्टिस करें। अब यूट्यूब वो तो भरा पड़ा है वीडियोस से, उससे क्या फर्क पड़ता है अगर आप बोल बोल के प्रैक्टिस नहीं करते तो, है ना। अब आपके दिमाग में इंफॉर्मेशन तो है, है ना, अब यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस है, अब आपके दिमाग में इंफॉर्मेशन तो है लेकिन आप इंफॉर्मेशन को मुंह से बोलकर देखते ही नहीं, तो इंफॉर्मेशन यहां तो सेव है लेकिन मुंह से निकलेगी नहीं। अब मुंह से निकलने के लिए क्या जरूरी है? प्रैक्टिस, बोल बोलकर। तो आप इन सभी सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर्स की प्रैक्टिस बोल बोलकर कीजिए। जैसे एक सेंटेंस हम लेते हैं जिसको दोनों स्ट्रक्चर्स में बनाते हैं, जैसे वह मुझे एडवाइस दिया करता था तो ही use to advise me, वो मुझे एडवाइस नहीं दिया करता था he used not to advise me. क्या वह मुझे एडवाइस दिया करता था? Used he to advise me. वह मुझे एडवाइस क्यों दिया करता था? So why Used he to advise me, कौन मुझे एडवाइस दिया करता था? Who used to advise me. ये तो पहला स्ट्रक्चर था। अगर इस स्ट्रक्चर में बनाना है तो वो मुझे सलाह दिया करता था, so he used to advise me. वो मुझे सलाह नहीं दिया करता था, so he did not use to advise me. क्या वो मुझे सलाह दिया करता था? Did he use to advise me. वो मुझे सलाह क्यों दिया करता था? So why did he use to advise me. कौन मुझे सलाह दिया करता था? So who used to advise me. अब आप जितनी प्रैक्टिस कर करके देखेंगे उतना जुबान में फ्लो आता है। तो अगर आप चा-, बनना चाहते हैं फ्लुएंट तो प्रैक्टिस की दुकान लगा दीजिए, इतनी प्रैक्टिस कीजिए कि फ्लुएंसी अपने आप आ जाए। तो गाइज ये था हमारा यूज्ड टू। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यूज्ड टू बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगर कोई क्वेश्चन होगा दिमाग में तो कमेंट मुझे जरूर कीजिए, ताकि आने वाले वीडियोस में उन सभी जो प्रॉब्लम्स है ना उनको, उनको सॉर्ट आउट कर सकूं। तो guys thank you so much for watching this video till the end.